Hello students, once again welcome to our channel S W T study zone. जैसा कि आपको पता होगा, हम लोग Indian economy पढ़ रहे थे और उसके अंदर यूनिट फर्स्ट पढ़ रहे थे, जिसमें हमारे बहुत सारे पॉइंट्स हमने कवर किए थे जो कि हमारे सिलेबस में है। तो आज हम लोग बाकी जो रिमेनिंग पॉइंट्स हैं उसको कवर करेंगे। होप आपको हमारी वीडियोस जो हम पिछली डाल रहे हैं वो आपको समझ में आ रही हो। कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट में क्वेरी कर, को आप बता सकते हो, उसका सोल्यूशन आपको तुरंत मिल जाएगा। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप हमको इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, हमारे आईडी आपको शो हो रही होगी, उस पर आप डीएम करिए, आपको नोट्स प्रोवाइड हो जाएंगे, ठीक है। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, इससे आपको बहुत फायदा होने वाला है। तो टाइम को बिना वेस्ट किए अपने टॉपिक्स को देखते हैं, जानते हैं क्या होता है। So let's start this video. तो हमारा पहला टॉपिक है five year plan achievement and its failures, ठीक है। तो पहले जानते हैं Five year plan होता क्या है। A five year plan is a comprehensive economic and social development plan that is typically implemented by government over a period of five years. मतलब कि ये कॉम्प्रिहेंसिव और सोशल डेवलपमेंट प्लान है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा इंप्लीमेंट किया जाता है हर पाँच साल के बाद, ठीक है। The plan outlines a set of goals and target that government aims to achieve. मतलब कि इस प्लान का कुछ टारगेट होता है, कुछ गोल होता है जिसको गवर्नमेंट को अचीव करने होता है in various sectors of the economy and society. मतलब कि बहुत सारे सेक्टर ऑफ सेक्टर जो है economy सोसाइटी के, जहाँ पे uh, जो गवर्नमेंट है uh, वो अपना गोल टारगेट सेट करती है इस प्लान के अंतर्गत और उसको अचीव करना ही पड़ता है, including agriculture, industry, infrastructure, education, health and social welfare. इसके अंतर्गत जो हमारी बहुत सारी वेरियस सेक्टर्स है इकोनॉमी की, सोसाइटी की, जहाँ पे गवर्नमेंट अपने प्लान को इम्प्लीमेंट करना चाहती है, वो है agriculture sector, industry sector, infrastructure sector, education sector, health sector और सोशल वेलफेयर सेक्टर, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो कहता है कि five year plan were first introduced in the Soviet Union in 1928। जो सोवियत यूनियन था उसमें जो फर्स्ट Five year plan था उसको इंट्रोड्यूस किया गया 1928 में, ठीक है। ये डेट आप लोग याद रखना क्योंकि डेट्स बहुत टाइम पूछ ली जाती है क्वेश्चन पेपर्स में कि कब हुआ था, कहाँ हुआ था पहले, ठीक है। And later on adopted by several other countries including India, China and Indonesia. Several union के एडॉप्टेशन के बाद जो हमारा Five year plan था, हमारे जो Five year plan था उसको बहुत सारी कंट्रीज ने इंक्लूड किया, जैसे कि इंडिया, चाइना और इंडोनेशिया, ठीक है। In India five year plan were initiated in 1951 by planning commission, ठीक है। इंडिया में जो Five year plan आया था वो 1951 में आया था, 1951 बाय प्लानिंग कमीशन, ठीक है, प्लानिंग कमीशन के द्वारा, which was responsible for formulating and implementing the plans until 2014, ठीक है, जो कि रिस्पॉन्सिबल था 2014 के पहले पहले तक प्लान्स को बनाना और उनको इम्प्लीमेंट करना। When it was replaced by Niti Aayog, मतलब कि इस जो हमारा Five year plan था इसको नेम कर दिया गया niti aayog, बट काम सबका वही है, ठीक है।
तो आप इसके Achievement की कुछ बात कर लें तो इसका Achievement है, पहला Achievement आता है इकोनॉमिक ग्रोथ, ठीक है। The five year plan have played a significant role in India's economic growth, ठीक है। जो five year plan था इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ में एक बहुत मेन रोल अदा किया है, ठीक है। Which with the economic growing at an average annual rate of around seven percent over the past several decades. मतलब कि जो इकोनॉमिक ग्रोथ है हमारे यहाँ फाइव, five year plan जब आया था तो बहुत कम था उस समय, उसके आने के बाद जो पिछले पास्ट हमारा था उससे सात परसेंट ज़्यादा हमारा देश आगे बढ़ चुका है, और सात परसेंट भी एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है इन टर्म्स ऑफ ग्रोथ, ठीक है। दूसरा पॉइंट आता है हमारा industrial development. The five year plan have help to promote industrial development in India. जो five year plan था उसने हेल्प करा industrial development in India promotion, ठीक है। With the country stabilise a strong manufacturing base in several sectors, ठीक है। जो इंडिया uh, है वो उसने स्टेबलाइज किया स्ट्रॉन्ग मैन्युफैक्चरिंग बेसिस, बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग, बहुत सारे स्टार्ट इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज आ गई, ठीक है, जिसने सर्वर सेक्टर्स में बहुत सारा अपना uh, योगदान दिया, जैसे कि ऑटोमोबाइल्स, टेक्सटाइल्स एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है agriculture. The five year plan have help to improve agriculture productivity and infrastructure. जो एग्रीकल्चर सेक्टर था उसके जो प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी थी और इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर था उसको five year plan ने एनहेंस कर दिया, इंप्रूव कर दिया, ठीक है, resulting in increase in agriculture output and reduce poverty in rural areas. जिससे ये फायदा हुआ कि जो एग्रीकल्चर आउटपुट था जो हमारा पहले कम आ रहा था, जैसे अनाज कम कम हो रहा था, उसको भी एनहेंस कर दिया, उसके प्लान बना के जब उस पर काम किया गया तो। और जो गरीबी रेखा है वो रूरल एरियाज में, यहाँ गाँव के खेतों में, ठीक है, रूरल एरियाज, अर्बन एरियाज में उसको कम कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है social welfare. The five year plan have help to promote social welfare. Five plan जो था हमारा five year plan, ठीक है, जो कि अभी niti aayog के नाम से जाना जाता है, उसने बहुत हेल्प करा है सोशल वेलफेयर को प्रमोट करने में। Welfare programme such as national rural employment guarantee scheme, ये स्कीम के बारे में तो आपको पता ही होगा। National rural employment guarantee scheme ये एक सोशल वेलफेयर प्रोग्राम है जो कि गवर्नमेंट द्वारा स्टार्ट किया गया था, which provides employment opportunity to all rural household. जितने भी रूरल हाउस होल्ड थे उनको इस स्कीम के अंतर्गत बहुत सारे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी प्राप्त हुई, जो कि national, national rural employment guarantee scheme कहलाता है। और हमारा लास्ट पॉइंट इन अचीवमेंट्स आता है infrastructure. The five year plan have helped to promote infrastructure development, development in India, ठीक है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट था उसमें हेल्प करा five year plan ने, with significant investment made in sector such as road, railway and power. मतलब कि इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा कैसे बढ़ा, जब जो इन्वेस्टमेंट था वो किया गया बाय गवर्नमेंट, कहाँ कहाँ रोड में, रेलवे में एंड पावर में और बहुत सारे एमएनसीज में, जिससे वो आई और कंपनियां आई, जिससे हमको एम्प्लॉयमेंट मिला और इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत सारा हमारा बिल्टअप हो पाया, ठीक है। तो Achievement पढ़ने के बाद हम हमारा नेक्स्ट टॉपिक है failures, ठीक है। उसमें पहला पॉइंट आता है पॉवर्टी, पॉवर्टी एंड इनइक्वालिटी।
Despite despite the economic growth achieve through five year plan the poverty inequality remain major challenges in India. मतलब कि इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ साथ हमारे देश में कुछ चीज़ें अभी भी चेंज नहीं हुई, जैसे कि गरीबी और मतभेदता, इनइक्वालिटी, ठीक है। गरीबी तो बहुत सालों से बनी और इनइक्वालिटी भी बहुत सालों से इंडिया में चली आ रही है, ठीक है, एक परंपरा टाइप से हो गई कि कंटिन्यूस चले जा रही है। With significant proportion of population still live below the poverty line. मतलब बहुत सारा हमारा देश का जो यूथ, यूथ नहीं, पॉपुलेशन है वो गरीबी रेखा के नीचे रहता है, ठीक है। तो ये एक मेजर चैलेंज है आ, हमारे Indian economy में, ठीक है। दूसरा आता है हमारा unemployment. Unemployment remains a major challenge in India with a large proportion of population either unemployed or underemployed. Unemployment तो बहुत टाइम से ही इंडिया में रह रहा है, बहुत पहले से इंडिया पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा जो एक देश था उसमें आया, लेकिन अभी टाइम तो बहुत डेवलप कर चुका है हमारा कंट्री, ठीक है। तो जो अनएम्प्लॉयमेंट है एक अभी भी चैलेंज बना हुआ है। हमारा Five year plan आया बट उसने बहुत सारे एनहेंस, एनहेंस किया बहुत चीज़ों को, लेकिन अनएम्प्लॉयमेंट अभी भी कंटिन्यूटी बेसिस पे है इंडिया में। मतलब लार्ज पोर्शन पॉपुलेशन इधर अनएम्प्लॉयड और अंडर एम्प्लॉयड, क्योंकि जो अनएम्प्लॉयमेंट है और, और अंडर एम्प्लॉयड में है जो लार्ज प्रोपोर्शन, बेसिकली जो हमारा यूथ जिसे कहा जाता है, किसी भी देश को बनाने में यूथ का बहुत हाथ होता है। तो इन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए गवर्नमेंट को कि एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाए ताकि यूथ को भी हेल्प हो, ठीक है। तीसरा पॉइंट हमारा आता है regional disparities. There are significant regional disparities in India with some regions enjoying high levels of development while other remain undeveloped, undeveloped, underdeveloped. Regional disparities होता है कि जगह जगह से, जगह जगह के होने से आपको छूट मिलना, ठीक है। बहुत सारे रीजन्स है जहाँ पे इंडिया में डिस्पैरिटी है, with some regions enjoying high levels of development, जो बहुत सारे डेवलपमेंट, जैसे कि आप ले लो डेवलपमेंट इंडिया में अच्छा खासा डेवलपमेंट है तो आप दिल्ली को देख लीजिए, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें थी, बहुत सारी चीज़ें हैं जो डेवलप्ड हैं, और अदर रिमेन अंडर डेवलप्ड। जैसे कि अंडर, अगर आपको डेवलपमेंट में देखना है इंडिया में तो सिटी के नाम पे आप दिल्ली देख लीजिए, दिल्ली बहुत अभी टाइम डेवलप्ड हो गया है, ठीक है। और वहीं पे अंडर डेवलपमेंट देखना है तो आप आइए ना हमारा बिहार में, आप बिहार को देख लीजिए एक बारी, ठीक है। दोनों में बहुत अंतर है रीजनल डिस्पैरिटी को अगर लाया जाए तो। Five year plan आया बट उतने तरीके से इनको एनहेंस नहीं कर पाया जितना आ, इनको रिक्वायर्ड था, ठीक है। हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन, ठीक है। Indian economic growth has come at significant environmental cost, मतलब कि जो इंडिया है वो एक बहुत ही खूबसूरत इन्वायरमेंट का देश माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन है, मतलब कि डे बाय डे हम फॉरेस्ट को काट रहे हैं, पेड़ को नहीं लगा रहे हैं, मतलब कि जो इन्वायरमेंट को जितनी हम नुकसान पहुंचा सकते हैं वो चीज़ें ह्यूमन कर रहे हैं, जिससे हमारे जो हेल्थ है उस पर इफेक्ट आ रहा है, लोगों को, लोगों को, और वाटर पॉल्यूशन हो गया, डिफोरेस्टेशन हो गया और क्लाइमेट चेंज हो गया, इन सब चीज़ की वजह से हमारे इन्वायरमेंट जो है बहुत डिग्रेडेशन में है, मतलब कि बहुत उसको इन चीज़ों को फेस करना पड़ रहा है, जो कि अच्छी चीज़ें नहीं है किसी भी ह्यूमन प्रणाली के लिए। हमारा लास्ट पॉइंट है failures in five year plan is corruption and governance. Corruption remains a major challenge in India, with a lack of transparency and accountability hindering the effectiveness of the government program and policy. मतलब करप्शन अभी भी कंटिन्यूस बेसिस बना है, हमने लास्ट वीडियो में आपको बताया था और इसमें भी है कि करप्शन जो remains a major challenge India India के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है करप्शन। मतलब कि अगर इंडिया में करप्शन खत्म हो गया तो हमारा आधा देश उसी दिन डेवलप हो कर जाएगा जिस दिन करप्शन इंडिया में खत्म हो जाता है। With lack of transparency and accountability hindering the effectiveness of government program and policy मतलब कि गवर्नमेंट प्रोग्राम पॉलिसी को बहुत जगह से तोड़ लिया जाता है, हटाया जाता है करप्शन की वजह से, ठीक है? तो इन चीज़ों को ध्यान देने की ज़रूरत है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक की ओर मूव ऑन करते हैं, जो कि है niti aayog, ठीक है? niti aayog, जिसका फुल फॉर्म है national institution for transforming India. कितना बढ़िया है, ट्रांसफॉर्मेशन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया, ठीक है? Is a policy think tank and advisory body established by government in 2015 to provide strategic and technical advice to the central and state government, ठीक है? इसको 2015 में स्टेबलाइज किया गया niti aayog को by government to provide by central government to provide strategic and technical advice to the central and state government, ठीक है? It was formed to replace the planning commission. इसको इसलिए बनाया गया था कि प्लानिंग कमीशन हटाया जा सके, which was replaced in placed in 1950, 1950 में जिस, जिसको इसने रिप्लेस कर दिया था, ठीक है? The main objective of Niti Aayog, क्या क्या ऑब्जेक्टिव है नीति niti aayog के, हम देखते हैं। To achieve sustainable and increase growth through effective policy formation and implementation, मतलब कि अच्छी पॉलिसी बना के उसको फॉर्मुलेट करना और इम्प्लीमेंट करके अच्छा सस्टेनेबल एंड इंक्रीज ग्रोथ लाना देश में, ये इनके मेन ऑब्जेक्टिव है niti aayog का। हमारा नेक्स्ट पॉइंट कहता है to promote cooperative federalism by fostering partnership and collaboration between the central government state government. मतलब कि कोऑपरेटिव जो चीज़ें हैं उनको प्रमोट करना बाय मेकिंग कोलैबोरेशन, कोलैबोरेशन बना के, पार्टनरशिप बना के by central government state government, ठीक है। तीसरा पॉइंट कहता है to provide strategic and technical advice to central and state government. जो niti aayog का मेन काम है कि स्ट्रेटेजिक और टेक्निकल एडवाइस जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को प्रोवाइड करे ऑन की पॉलिसी इशूज, जो हमारे इशूज आ रहे हैं, प्रायोरिटीज हैं, उन चीज़ों को, चीज़ों के बारे में स्ट्रेटेजी बनाए, एडवाइस दे कि ऐसी चीज़ें सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को करनी चाहिए। ये काम है niti aayog, ठीक है, मेन ऑब्जेक्टिव है उनका। नेक्स्ट पॉइंट कहता है to monitor and evaluate the implementation of key government programs and initiative. जो गवर्नमेंट प्रोग्राम है और उनके इनिशिएटिव है जो उनका इम्प्लीमेंटेशन हो जाता है, उनको मॉनिटर करना, उनको एवेल्युएट करना, उनकी जो उनसे जो प्रॉफिट हो रहा है, उन, उन, उनमें जो लॉस हानि आ रही है, उन चीज़ों को देखना और मॉनिटर करके बताना गवर्नमेंट को टाइम टू टाइम, ये niti aayog का काम है। To promote innovation and entrepreneurship by supporting startups and new business venture. मतलब कि जो इनोवेशंस है, एंटरप्रेन्योरशिप है, मतलब कि नया नया जैसे कोई बिजनेसमैन है, नया दुकान खोल लिया, उससे एम्प्लॉयमेंट देश में बढ़ता है, ठीक है, तो उसको सपोर्ट करना niti aayog काम है, नए नए स्टार्टअप्स को बनवाना, बिजनेस वेंचर्स को स्टेबलाइज करवाना, ये niti aayog की ऑब्जेक्टिव है।
Promote knowledge sharing and capacity building among stakeholders and development process. ठीक है, मतलब कि नॉलेज को शेयर करना, कैपेसिटी बिल्डिंग बनाने, कैपेसिटी इंक्रीज करना among stakeholders in the development process. Development process में जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनके नॉलेज को इंक्रीज करना और ये niti aayog काम है अबाउट एनी economy. ठीक है, पॉइंट्स टू रिमेंबर, ये हमारा लास्ट टॉपिक है आज का, तो क्या क्या बातें हमको ध्यान रखनी है। Niti Aayog is led by chairperson who is the prime minister of India. मतलब कि niti aayog जो है उसका हेड जो होता है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया होते हैं, and has a CEO and a team of experts and adviser to support its work. मतलब कि वहाँ पे एक सीईओ भी अपॉइंट होता है, ठीक है, हेड जो है वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं, लेकिन सीईओ भी वहाँ अपॉइंट होता है जो कि जिसको हेड माना जाता है उस पर्टिकुलर टाइम के लिए। और उसके बाद एक टीम होती है एक्सपर्ट्स की और एडवाइजर्स होते हैं बहुत सारे टू सपोर्ट इट्स वर्क। ठीक है, it works closely with other government agency as well as international organisation, और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के साथ भी काम करता है और गवर्नमेंट एजेंसी के साथ भी इंटरेक्ट करता रहता है Niti Aayog to support the achievement of India development goals. मतलब कि जो इंडिया का Achievement है उनको सपोर्ट करना और उनके नए नए जो गोल्स हैं उनको बनाने में niti aayog बहुत काम करता है। Some of the key initiatives of programme Niti Aayog include, जो की इनिशिएटिव प्रोग्राम्स हैं niti aayog के, कौन कौन से प्रोग्राम्स हैं पहला देखते हैं। तो पहला है अटल इनोवेशन मिशन, ठीक है, which promotes innovation and entrepreneurship among youth and promotes the development of startup। मतलब कि जो अटल इनोवेशन मिशन था ये प्रमोट करता है इनोवेशन को, एंटरप्रेन्योरशिप को, अमंग जो हमारे नए नए यूथ है उनके अंतर्गत, उनके अंदर, और प्रमोट करता है डेवलपमेंट ऑफ स्टार्टअप, नए नए स्टार्टअप्स को भी डेवलप करने में और लगाने में niti aayog हेल्प करता है। द एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, ठीक है, इसका ये, ये which aims to accelerate the development of 112 district that are lagging behind the terms of development indicators. मतलब कि डेवलपमेंट इंडिकेटर्स के होने के बावजूद भी ये नहीं डेवलप कर पा रहे, तो इसमें 112 डिस्ट्रिक्ट्स है जिसके इस प्रोग्राम के अंदर एस्पिरेशनल, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, ठीक है, इसके अंदर बार 112 डिस्ट्रिक्ट को एनहेंस किया जा रहा है डेवलपमेंट डेवलप करने के लिए। And the national nutrition mission which aims to address malnutrition and improve the health of women and children in India. मतलब कि ये भी एक स्कीम है नेशनल न्यूट्रिशन मिशन, जो कि जिसका काम, मेन काम यही है कि जो हेल्थ है वो उसको इंक्रीज करे, इधर वो चिल्ड्रन हो, वुमेन हो, मैन हो ऑफ अ कंट्री। ठीक है, होप आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो, पॉइंट्स आपको समझ में आए हो। कोई क्वेरी हो तो उसको कमेंट में क्वेरी करिए, आपको तुरंत उसका आंसर मिलेगा। आपको नोट्स चाहिए तो आप हमको इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ डीएम करिए, आपको तुरंत मैसेज नोट्स मिलेगा। ठीक है, आपको अगर वीडियो पसंद आई हो, आपको नोट्स बनाने में मदद हुए हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए अपने फ्रेंड्स में, अपने ग्रुप्स में, ठीक है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। ठीक है, thanks for seeing this video guys, thanks a lot.